Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे CORDS CABLE के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं, पहले हम लोग देख लेते हैं कंपनी की थोड़े बहुत हाईलाइट्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और वहां डिसाइड करेंगे कि किन लेवल्स के अंदर यहाँ पे बाइंग करनी है और आने वाले समय में क्या टारगेट ले सकते हैं। तो अभी अभी हम लोग बात किए थे पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस की और वहां पे डिस्कस किया था कि जो कंपनी अंडर वैल्यूड होती है उसके अंदर कैसे हम लोग प्ले कर सकते हैं। दो चीजें हमें देखनी होती है उसके अंदर। वैल्यूएशन जब कम है तो क्या उसकी book value, book value simple कुछ नहीं होता, बुक वैल्यू मतलब होता है value of asset per share. मतलब कल को कंपनी बंद हो जाती है तो अपने लाइबिलिटी पे करने के बाद उसके पास जितने असेट बचे होते हैं उसको डिवाइड कर दिया जाए पर शेयर, तो क्या क्या वैल्यू निकल के आती है। तो यहाँ पे 120 निकल के आती है। मतलब कल को कंपनी बंद हो जाती है, आप 72 पे खरीदते हो, तब भी अगर वो कंपनी बंद हो जाती है तो आपको एक सौ बीस रुपये अपने खाते में मिलेगा। तो इस हिसाब से आप देख सकते हो कि यहाँ पे रिस्क जो है वो बहुत कम है। ये तो हो गई पहली चीज देखने वाली। दूसरी चीज होती है, ये देखना होता है कि जो कंपनी है उसकी मतलब परफॉर्मेंस डिग्रेड ना हो रही हो। अगर लगातार यहाँ पे आ, कहो कि रेवेन्यू गिर रहा है, मार्जिन गिर रही है, उसके साथ साथ नेट प्रॉफिट गिर रहा है, तो उसमें जो वैल्यूएशन, जो करंट प्राइस कम होती है बुक वैल्यू से, फिर वहां पे आपको कुछ वैल्यू नहीं मिलने वाली है, क्योंकि वो जो यहाँ पे जो अंडर वैल्यूड आपको मिल रहा है वो मेन रीजन क्या होगा उस समय कि यहाँ पे कोई खरीद नहीं रहा है इस समय। खरीद क्यों नहीं रहा है? क्योंकि कंपनी की वैल्यू डिग्रेड हो रही है, कंपनी की रेवेन्यू गिर रही है, कंपनी की मार्जिन गिर रही है, कंपनी की नेट प्रॉफिट गिर रही है। तो इन वजहों से कभी-कभी कंपनियां गिरती हैं। बट अगर कंपनी की सेल्स वगैरह सब चीज़ स्टेबल है, उसके बाद आपको करंट प्राइस कम मिल रही है बुक वैल्यू से, तब उस केस के अंदर आप वहाँ पे बाइंग कर सकते हो। बस एक चीज़ आप लोग को इसमें ये याद रखनी है कि कभी-कभी ऐसी कंपनीज में रन अप आने में बहुत समय लग जाता है, तो बीच में आप लोगों को हो सकता है लगे कि सही डिसीजन लिया है कि नहीं, but most of the time ऐसे कंपनीज आपको फल दे के जाती हैं। अब यहाँ पे देखो सेल्स तो फ्लैट है ऑलमोस्ट, नेट प्रॉफिट वाइज देखा जाए तो आठ परसेंट से ग्रोथ है, कंपनी की मार्जिन ऑलरेडी बहुत लो है। अब नीचे आते हैं, कंपेयर करते हैं कि पहले सही लो थी या अभी लो हुई है। अब मार्जिन वाइज देखी जाए तो नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हमेशा से जैसी है वैसे ही मेंटेन है। फिलहाल इधर भी देखेंगे ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में थोड़ा सा ज़्यादा कम हुई है, इतनी कम कभी नहीं थी, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है तो इसको पॉइंट आउट करने का बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है। दूसरी चीज़ देखेंगे तो सेल्स वाइज देखा जाए तो सेल्स ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में अभी तक की सबसे हाईएस्ट उन्होंने बुक की है। और ये जो सात परसेंट है, क्योंकि वैसे भी ग्लोबली अगर देखा जाए तो इतनी स्टेबिलिटी नहीं थी, और केबल वायर्स जो हमको लगता है बनते हैं वो उससे कमोडिटी से भी थोड़ा बहुत लेना देना होता होगा, तो वहाँ पे रॉ मटेरियल प्राइसेस थोड़े ऊपर नीचे होते रहे होंगे। अब यहाँ पे देखा जाए नेट प्रॉफिट वाइज तो नेट प्रॉफिट वाइज स्टेबल रही है कंपनी, बहुत ज़्यादा तो नहीं कमाई है, छोटी ही कंपनी रही है। अगर यहाँ पे देखा जाए 93 सीआर की कंपनी है, बहुत बड़ी तो नहीं है, माइक्रो कैप है ये। उसके बाद देखा जाए तो बावजूद उसके लगातार कंटिन्यूअस मतलब ऊपर नीचे कुछ नहीं हुआ यहाँ पे। उस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी आपको स्टेबल मिल रही है। नेट प्रॉफिट, अरे सॉरी, शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो 51.77 हो गई है 51.64 से, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एफ I S D I की कोई मेजर स्टेक नहीं है इसके अंदर, बाकी है पब्लिक के पास, ठीक। तो अब यहाँ आते हैं चार्ट्स पे। चार्ट्स पे देखोगे तो यहाँ पे अल्टीमेटली जो आपको अच्छी बाइंग मिलेगी वो आप लोग वो ले सकते हो इन वाले प्राइस के ऊपर, इन वाले लेवल के ऊपर 73 के ऊपर जाता है तो यहाँ पे आप लोग बाइंग कर सकते हो। एक्यूमुलेट ही करना है, धीमे धीमे बढ़ेगा, बहुत तेज़ी से नहीं मिलेगा आपको, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए एक बार ब्रेकआउट अगर मिल गया तगड़े से तो हम लोग को मतलब ज़्यादा ऊपर जाने में समय नहीं लगेगा 73 से 149 होने में। मतलब वो कह सकते हो कि ऑलमोस्ट 100% से थोड़ा सा ज़्यादा ही हो सकता है रिटर्न दे दे आपको, मतलब ईजिली ये पैसे कमाए जा सकते हैं। 106% मिल रहा है यहाँ पे। तो बस बस आपको मेक श्योर इतना करना है कि 73 के ऊपर आपको क्लोजिंग मिल जाए। पहले टारगेट आप अगर आप छोटी ट्रेड लेना चाहते हो तो 83 वाले लेवल्स की मिलेगी, फिर उससे थोड़ा सा और ऊपर देखा जाए तो यहाँ तक की ट्रेड भी ले सकते हो 102 तक, और उसके बाद अल्टीमेटली आप को ऑल टाइम हाई का प्राइस इसको अचीव होता मिल जाएगा। इसी के साथ चलेंगे, किसी भी तरह की ये रिकमेंडेशन नहीं थी। चैनल पे पहली बार आए थे तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.